कार्तिक स्नान चिड़ा चिड़ी की कहानी। एक बुढ़िया माई थी, कार्तिक का व्रत करती थी। उसको भगवान कृष्ण खिचड़ी का कटोरा रख जाते और बुढ़िया माई व्रत खोल लेती। पड़ोस ने देखकर जलती कि इसका कोई भी नहीं है, फिर भी खिचड़ी इसको खाने के लिए मिल जाती है। एक दिन बुढ़िया माई कार्तिक नहाने गंगा जी गई थी। भगवान आए और खिचड़ी का बेला मकान में रख दिया। पड़ोसन ने खिचड़ी का बेला उठाकर मकान के पिछवाड़े में फेंक दिया। बुढ़िया आई तो खिचड़ी का बेला देखा, उसको कहीं नहीं मिला। उस दिन वह भूखी रही और कहने लगी, कहाँ गई मेरी खिचड़ी, कहाँ गया मेरा बेला। पिछवाड़े में उस खिचड़ी के दो फूल बनकर उग गए। एक दिन राजा शिकार खेलने गए तो बुढ़िया के घर के बाहर से जा रहे थे। उनको वह फूल दिखाई दिए। राजा ने फूल तोड़ लिए और फूल तोड़कर ले जाकर रानी को दे दिए। रानी ने फूल देखकर सूंघे तो रानी को गर्भ रह गया। राजा रानी के कोई संतान नहीं थी। फूल सूंघने से रानी के दो लड़के पैदा हो गए। अब वह लड़के बड़े होने लगे, पर वह बच्चे किसी से भी नहीं बोलते थे। दोनों लड़के शिकार खेलने जाते तो रास्ते में बुढ़िया मिलती। बुढ़िया माई कहती जाती, कहाँ गई मेरी खिचड़ी, कहाँ गया मेरा बेला। तब लड़के कहते, हम ही तेरी खिचड़ी, हम ही तेरा बेला। जब भी लड़के शिकार खेलने जाते तो बुढ़िया माई ऐसे ही कहती और लड़के वही जवाब देते। अब राजा को पता लगा तो राजा ने बुढ़िया को बुलवाया और कहा, हमसे तो ये बोलते नहीं, तुझसे कैसे बोल देते हैं। तब बुढ़िया ने कहा, मुझे इस बात का कुछ मालूम नहीं है, पर मैं कार्तिक का व्रत करती हूँ, तब भगवान कृष्ण मुझे खिचड़ी दे जाते हैं। एक दिन मुझे खिचड़ी नहीं मिली, तब मैं कहने लगी, कहाँ गई मेरी खिचड़ी, कहाँ गया मेरा बेला। तब लड़के बोले, तुम्हारी पड़ोसन ने खिचड़ी फेंक दी थी और उसके फूल बन गए। राजा तोड़कर ले गया और हम लड़के हो गए। हमें तो भगवान ने बुढ़िया के लिए भेजा है। तब राजा ने बुढ़िया को अपने महल में ही रख लिया। जैसा कार्तिक भगवान ने बुढ़िया पर दया की, वैसी सब पर करें। बोलिए कार्तिक भगवान की जय।